सशिका स्टूडेंट्स एक्जाम शुरू हो चुके हैं ते कंप्यूटर दा एक्जाम भी बहुत छेती होन वाला है तो क्यों ना एक रिवीजन हो जाए जिसनू कहने दिया है लास्ट मिनट रिवीजन पर वीडियो शुरू करन तो पहला निच्चे एक सब्सक्राइब बटन वन्या होया है उसनों जुरूर दबाना ता चलो फिर शुरू कर देया अपनी रिवीजन सब तो पहला करांगे छोटे प्रेशन उत्तर जो की तो अड़े एक नंबर जा दो नंबर विचान दे हाना सब तो पहला है खाली स्ट्रिंग दी लंबाई की हुंदी है खाली स्ट् कम्प्यूटर दी प्रोग्रामिंग पाषा मां दो तरा न्या हों दियान हाई लेवल ते लो लेवल इसनों दर्मियाने लेवल दी पाषा भी केहा जान्ता है होगे है हर स्ट्रिंग दी स्मापती डैशनल होनी चाहिए है इस दा उत्तर है बैक्सलेश एन जिसनों तुसी न लिखे जान्दे हाना मतलब जी में की तो अनू पता है C1 चेंज के सपाशा है इसलेए C दे जड़े के वर्ड है ओहों हमेशा छोटे अक्षरा विच लिखे जान्दे हाना छोटे अखर मतलब ABC अलफाबेटिकल ओडर दे छोटे ABC सट्रिंग विच अक्षरा नू उल्टाउन लेए केडा फंक्षन वर्ड जान्दा है STR, REV मतलब STR, REV मतलब reverse ता उल्टाउन नू इंगलिश विच के कहन दे है reverse इसलेए STR, REV फंक्षन वर्ड जान्दा है अगला है C विच किन्य चिन वर्ड जान्दे हाना C विच टोटल कान्वे तरांते चिन वर्ड जान्दे हाना अगला प्रेशन है अगली लाइन ते जान लेए C विच केडा चिन वर्ड जान्दा है इस दा उत्तर है back slash N मतलब new line function strcmp abcd की मोड़ेगा इस दा उत्तर आएगा 0 क्यों क्योंकि strcmp cmp मतलब compare करन लेए ता इसनों लिखन दा जो symbol है ओ ही गल्त पाया होया है जिते इना ने semicolon लिख्या है उस जगाती हमेशा command होंदा है इसलिए इस दा उत्तर 0 आएगा इकको समे इक चिन पढ़न लेए केडा function वर्ड जान्दा है get care इक चिन नूँ पढ़न लेए get care function वर्ड जान्दा है इकको समे सम्पूरन string नूँ पढ़न लेए केडा function वर्ड जान्दा है gets, get see, या get care wys, iwy, g दा की अर्थ है इस दा पूरा नाम है what you see is what you get मतलब जो तुसी computer दी screen ते देखोगे ओही output तो आनू मिलेगी मतलब जो screen ते दिखाई देगा तो आनू paper दे उपर वी ओही output मिलेगी leading दा की अर्थ है leading दा अर्थ है दो जान दो तो वद लाइना दे विचकार दूरी do while केडा loop है सी विच दो तरा दे loop हुन दे हान प्री लूप ते पोस्ट लूप do while एक पोस्ट लूप है strlen string दी लंबाई किन्नी वापस करेगा एह इस दा अंसर आएगा 0 क्यों? क्योंकि length हमेशा एक string दी पता कित्ती जान दी है बलकि India is a great एह एक statement है केडा function string वीच सब चिन्ना नू lower case तो अपर case वीच बदल दिन्दा है इस दा उत्तर है str, upr str मतलब string, upr मतलब अपर lower case मतलब छोटी abc, अपर case मतलब वड़ी abc अगे है दो strings नू मिलाउन ली केडा function वर्ट दे जान दा है दो strings नू मिलाना मतलब दो strings नू जोड़ना इसलए str, cat str मतलब string, cat मतलब concatenate c वीच दो strings नू मिलाना मतलब उनना नू concatenate करना c पाशा वीच किन्ने main function वरते जान न? c वीच हमेशा 1 ही main function वरते जान दा है program जिन्ना मरजी लम्बा होवे लेकिन main function हमेशा 1 ही होएगा c आपरेटर कीन्ने तरांदे होंदे हा न? c वीच तिन दरांदे operator होंदे हा न? binary, unary ते ternary binary जिनना विच दो operand होंदे है unary, 1 operand वाला ते ternary जिस विच तिन operand होंदे है अगे है केडा input function बहु शब्दी string गा दे लई नहीं वरते आ जानदा इज़ा उतर है scanf string लई scanf ते printf नहीं वरते जानदे उसले put care, get care वरते जानदे है string library दी स्थापना एक user वलो किस file द्वारा किती जानदी है string.h जेकर तुसी अपने program दे वीच strings दी वरतों कर रहे हो ता तो आनो सब तो उपर string.h header file नो show करना पएगा students अगे है कुछ important वड़े प्रेशन उत्तर सब तो पहला प्रेशन है string की हुंदी है string एक जा एक तो वद अखरांदा सुमेल है जिवे तो अड़ा नाम जिस दे वीच चार, पांच या छे जिनने मर्जी alphabet सांदे होंगे ता हो इक string है इसनु हमेशा double quotes वीच लिख्या जानदा है ते string दा आन्त हमेशा एक खाली चिननाल ही हुंदा है string नु store करन लेए कोई वी data टाइप नी हुंदा इसले इसनु हमेशा array वीच ही store किता जानदा है string दीजे header file है वो string.h है इसले प्रोग्राम वीच अगर string नु शामिल करना है ता string.h header file नु सबतों उपर शामिल करना पाएगा अगला प्रेशन है array कैर बारे विशेश की हुंदा है answer is strings नु store करना ली कोई भी data टाइप नी हुंदा इसले string नु हमेशा care array वीच ही store किता जानदा है ते उसनु सबतों पहला declare किता जानदा है जिवें तुसी यह थे देख रहे हो array एक तरह दा data टाइप नी तरह ही है ते ए array दा नाम है ते चार एक string दी लंबाई है चार अखरांदी string आ सकती है अगला है double quote switch A ते single quote वीच A दा की मतलब है जो double quote switch A है ओहो एक string नु show कर दा है लेकिन जो single दे वीच A है ओहो character नु show कर रहे है क्यों? क्योंकि string नु हमेशा double quote switch लिख्या जानदा है ते character नु single quote switch लिख्या जानदा है अगला प्रेशन है put care ते put switch की अंतर है put care character output function है इसनु character नु monitor दे उपर show कर रहे वरत्या जानदा है जदकी puts एक string output function है इस दी वरत्या जानदा है खाली चिन दा की मनतव हुंदा है खाली चिन नु नाल चिन भी केहा जानदा है ते इसनु back slash zero दे नाल पर दर्शित किता जानदा है string दा अंत करन ले खाली चिन दी वरत्यों कितनी जानदी है ते अगर string ही खाली है ता उस दी लंबाई भी zero ही होवेगी Students उमीद है तो अनोहे वीडियो चंगी तरह समझा गई होवेगी ते इसनु देखके तुसी अपने एक्जाम दी त्यारी अच्छी तरह कर सकते हो जिकर वीडियो चंगी लगी ता चैनल नूँ सब्सक्राइब करना ते वीडियो नूँ वद्द वद्द शेयर करना ताकि जादा तो जादा students इस वीडियो नूँ देखके अपने एक्जाम दी त्यारी कर सकन Thank you so much